हे गाइस तो स्वागत है आपका कैप्टन बीटू के चैनल में, जहां आज हम लोग बात करने वाले हैं Spiderman No Way Home 2 के ट्रेलर का एक फ्रेम के बारे में, जो कि इस बात को कंफर्म करता है कि इस मूवी के अंदर तीनों स्पाइडरमैन होने वाले हैं। और मैं इतनी जल्दी वीडियो बना रहा हूं और इस वीडियो का लेंथ इतना छोटा है तो इससे आप समझ ही गए होंगे कि मैं स्पेसिफिकली उसी सीन के बारे में बात करने आ रहा हूं और मैं उस सीन के बारे में बात करने वाला हूं, मतलब कि वो इंटरेस्टिंग है और कुछ तो रिवीलिंग होगा। बट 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 मैं पहले बता देता हूं कि इस वीडियो के अंदर मैं उस ट्रेलर का फुल ब्रेकडाउन नहीं करने वाला, वो बहुत जल्द आएगा, लेकिन तब तक इसको डिस्कशन का मुद्दा बना देते हैं क्योंकि मुझे लगता है कि ये सीन शायद तक वो कारण बन सकता है जिसके वजह से सोनी वाले आने वाले समय में हमें तीनों स्पाइडरमैन को एक साथ टीजर या ट्रेलर में दिखा दे। एंड मैंने अभी भी नोटिस किया कि मैंने शायद तक एक ही लाइन को बार बार बोल दिया। एनीवेज उस चीज को साइड करते हैं और डायरेक्ट मुद्दे पे आते हैं। लेकिन मुद्दे पे आने से पहले आप सभी को एक स्पॉइलर वार्निंग कि इस वीडियो के अंदर भयंकर वाले स्पॉइलर होने वाले हैं और आज तक जो लीक्स आ रहे हैं उसका कंफर्मेशन होने वाला है, एटलीस्ट ऐसा तो मुझे लगता है। तो अब चलते हैं उस डिटेल के ऊपर, जहां पर आप लोग देख सकते हैं इस फ्रेम के अंदर कि स्पाइडरमैन हमें इलेक्ट्रो, सैंडमैन और लिजार्ड से लड़ते हुए दिख रहा है। लेकिन अगर आप ध्यान दो तो लिजार्ड कहीं और देख रहा है एंड उसका टारगेट कोई और है जिसको सीजीआई आउट कर दिया गया है। एंड we all know कि सोनी एंड मार्वल वाले किसको छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। एंड मैं ये बात हवा में नहीं कर रहा, अगर आप सोनी ब्राजील का टीजर देखेंगे तो उसमें आप लिजार्ड को पंच खाते हुए देखते हैं, जबकि वहां पर कोई है ही नहीं और टॉम हॉलैंड उससे बहुत दूर है। तो यहां पर टॉम हॉलैंड का स्पाइडरमैन तो लिजार्ड को पंच करने से रहा। और ऐसा भी नहीं है कि सैंडमैन के पंच के इफेक्ट से हो सकता है कि कोई चीज जाकर लिजार्ड को लगी हो जिसकी वजह से उसका मुंडी इधर टिल्ट हो गया हो, लेकिन इस फ्रेम में हम देख सकते हैं कि आसपास तो कुछ है ही नहीं। प्लस अगर आप इलेक्ट्रो पे भी ध्यान दें तो मेन ट्रेलर के अंदर तो ऐसा लग रहा है कि वो टॉम हॉलैंड को टारगेट कर रहा है, लेकिन इस फ्रेम को देखिए तो यहां पर आप देख सकते हैं कि इलेक्ट्रो टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन की ओर देख भी नहीं रहा है, मतलब कि उसका टारगेट भी कोई और है। और इसका मतलब समझे दया, यहाँ कुछ तो गड़बड़ है एंड हम सभी को मालूम है कि वो गड़बड़ क्या है और वो लोग क्या छुपाने की कोशिश कर रहा है। मेरे ख्याल से यहाँ पे टोबी वाला स्पाइडरमैन लिजार्ड से लड़ेगा क्योंकि वहां पर थोड़ा सा शीयर स्ट्रेंथ की बात आती है एंड इलेक्ट्रो से लड़ने के लिए प्रिकॉशन अमेजिंग स्पाइडरमैन के पीटर ने अपने मूवी में ले लिया था, तो यहाँ पे इलेक्ट्रो वर्सेस हमें अमेजिंग स्पाइडरमैन देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा वाइस वर्सा भी हो सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि टोबी इलेक्ट्रो से लड़ेगा क्योंकि उसकी ऑर्गेनिक वेबिंग है, तो अगर वेबिंग के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी गई तो वो टोबी को जाके लगेगी, जो कि ऑब्वियसली उसके लिए डिसएडवांटेज साबित हो सकता है। मुझे तो ये ट्रेलर देख के बहुत ही ज्यादा मजा आया, लेकिन थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट भी हुई क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें रिवील कर दी गई और मुझे नहीं लगता है कि वो सब ट्रेलर में दिखाना चाहिए था, क्योंकि इस ट्रेलर को देख के इतना ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कि अगर मूवी कल निकले ना तो मैं कल ही कल जाके देख लूँ, लेकिन मुझे मालूम है कि अब इसके लिए मुझे एक महीना वेट करना पड़ेगा, जो कि बहुत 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 बुरी बात है। बट स्टिल अगले एक महीना तक डिस्कस करने इतना मटेरियल इस एक ट्रेलर में है।
जिसको मैं अपने चैनल में कवर करने वाला हूं। तो अगर आप उन सबको देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप लोगों को तो याद होगा ही कि इन्फिनिटी वार के अंदर यहां पर जब कैप्टन थैनोस का हाथ पकड़ता है तो वहां पे ट्रेलर के अंदर हमें इन्फिनिटी स्टोन्स नहीं दिखाए गए थे, जबकि मूवी के अंदर था। इसके अलावा काउंटलेस एग्जाम्पल है जहां पे ट्रेलर में कुछ और दिखाया जाता है और मूवी के अंदर कुछ और, मोस्टली एडिशन ही किए जाते हैं और वो चीज यहाँ पे होते हुए मुझे लग रहा है दिख रहा है। और प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि ऐसा आप लोगों को भी लग रहा है या फिर मैं ही ओवर थिंक कर रहा हूं Spiderman No Way Home के क्रेज के वजह से। मैं ये वीडियो बहुत ही जल्दी बना रहा हूं तो इसमें बहुत सारी कमियां हो सकती है, जैसे कि मेरे वॉइस में कहीं पे कुछ अप्स एंड डाउन या फिर एडिटिंग तो भैया भूल ही जाओ, बहुत खराबी की होगी मैंने इस वीडियो में, मुझे मालूम है। बट स्टिल मुद्दा ये नहीं कि मेरा वीडियो कितना खराब था, मुद्दा ये है कि मैंने इसमें जो बताया उसके सही होने के चांसेस कितने हैं या नहीं है, और आप लोग इस चीज से एग्री करते हो या नहीं करते हो। मुझे कमेंट सेक्शन में इस चीज के बारे में जरूर बताना। मैं यूजुअली कमेंट सेक्शन में कमेंट करने के लिए सिर्फ एक ही बार बोलता हूँ, लेकिन इस वीडियो में पता नहीं शायद एक या दो बार बोल दिया हूँ, तो प्लीज करना, क्योंकि मैं जानना चाहता हूं कि सिर्फ मैं ही ऐसा तो नहीं सोच रहा या फिर और भी फैंस हैं मेरे जैसे जो ऐसा सोच रहे हैं। इसके अलावा आगे का तो आपको मालूम है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, पुराने हैं तो प्लीज चेक कि बेल आइकन दबाया है या नहीं, और अगर दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि है लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.